Okay, so latest chapter ten sixty में हमने देखा कि ईमू ने लुलुशिया किंगडम को किसी वे में उड़ा दिया, इसलिए मैंने सोचा कि एक छोटा सा वीडियो बना दिया जाए ऑन this particular topic. तो ईमू ने कौन सा पावर यूज़ किया यहाँ पर? क्या ये ईमू के डेविल फ्रूट से रिलेटेड कुछ पावर है, या फिर कुछ बहुत इंटेलिजेंट लोग जैसे बोल रहे हैं कि ये शायद एनरू ऊपर से लुलुशिया को तबाह कर दिया ऐसा कुछ, तो क्या ये एनरू का पावर है? नहीं, this is the power of national treasure of world government जिसका डॉफी ने जिक्र किया था। एंड ये नेशनल ट्रेजर और कुछ नहीं बल्कि the last ancient weapon Uranus है। And I am damn sure कि ईमू ने यूरेनस यूज़ करके ही लुलुशिया किंगडम को डिस्ट्रॉय किया है, या फिर मोर लाइक इरेज किया है। डेविल फ्रूट एबिलिटी ये इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि अभी तक हमने वन पीस में इतने दूर तक अपने डेविल फ्रूट पावर्स को यूज़ करते हुए किसी को नहीं देखा है। This is not जोजो जिसमें रिमोट वाले स्टैंड्स को एक कोने से दूसरे कोने में भी यूज़ किया जा सकता है। वाइट बेड के फ्रूट से भी दूर अटैक नहीं किया जा सकता डायरेक्टली। हाँ, इम्पैक्ट ज़रूर दूर तक जाता है, बट that doesn't mean कि वाइट बेड वाटर सेवन से ही बैठे बैठे सिर्फ साबाउदी फोड़ देगा। Which is why I believe कि ईमो ने यूरेनस यूज़ किया लुलुशिया को इरेज करने के लिए। और भी रीज़न है मेरे ऐसा बोलने का। अगर तुम बाकी एंशिएंट वेपन्स को देखो तो एक एंशिएंट वेपन ऐसा है जो सी पर रह के मैसिव डिस्ट्रक्शन करने का गूदा रखता है, एक एंशिएंट वेपन ऐसा है जो सी के नीचे रह के मैसिव डिस्ट्रक्शन करने का गूदा रखता है। तो यूरेनस को भी तो ऐसा एंशिएंट वेपन होना चाहिए ना जो सी के ऊपर से मैसिव डिस्ट्रक्शन करने का गूदा रखता हो। ग्रीक माइथोलॉजी के अकॉर्डिंग भी यूरेनस स्काई गॉड है एंड वो वेदर्स को चेंज चूंज कर सकता है, जैसे हमने इस चैप्टर में लुलुशिया के ऊपर होते हुए देखा। इसका मतलब कि गॉड वैली, ग्रेट किंगडम, ये सबको इरेज भी वर्ल्ड गवर्नमेंट ने यूरेनस यूज़ करके ही किया था, which means कि इनके पास ये एंशिएंट वेपन वॉइड सेंचुरी के पीरियड से है। डॉफी ने जब बोला था कि उसको नेशनल ट्रेजर के बारे में पता है, what I think इसकी उसने यूरेनस एंड ईमो को साथ में देख लिया था। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा क्योंकि गोरोसे भी ईमो को ही बोल रहे थे कि वैनिश करो करके, एंड ईमो ने ही इस चैप्टर में भी लुलुशिया को वैनिश किया, मतलब कि ईमो के पास ही एक्सेस है यूरेनस का। एंड अगर ऐसा है तो it's possible कि डोफी ने यूरेनस के साथ ईमो को भी देख लिया था, which is why उसको वर्ल्ड गवर्नमेंट इतना पावर दे रखी थी। सिलेस्टियल ड्रैगन भी था हरामखोर करके, शायद वर्ल्ड गवर्नमेंट उसको मारा नहीं, एंड मार भी देते तो किसी वे में डॉफी वर्ल्ड गवर्नमेंट के सीक्रेट्स एक्सपोज कर देता, ये सोच के शायद उसको घूस देना ज़्यादा सही समझी वर्ल्ड गवर्नमेंट। इसी रीज़न से शायद अभी तक किसी भी पोनिग्लिफ में यूरेनस का लोकेशन भी नहीं पता चला हमें, क्योंकि वो पहले से ही वर्ल्ड गवर्नमेंट के पास है। एंड हाँ, what I think इसकी इस यूरेनस को ईमो लगातार यूज़ नहीं कर सकता या कर सकती, क्योंकि टेन सिक्सटी में ही ईमो को ये भी पता चल गया कि ड्रैगन कहाँ है। तो अगर यूरेनस को लगातार यूज़ किया जा सकता है तो ईमो क्वीर्स वाले आइलैंड को इरेज करके फिर लुलुशिया किंगडम को इरेज करता या करती ना, बट ऐसा नहीं है, which means कि यूरेनस को शायद बीच बीच में ही यूज़ किया जा सकता है।
एंड ईमू ने ड्रैगन के बदले sabo वाला आइलैंड इसलिए उड़ा दिया क्योंकि sabo ने ईमू को देख लिया and he slash she wants to keep his slash her identity a secret. That's it. Chapter पे मेन वीडियो जल्दी आ रहा है एंड I hope कि तुमको सब चीज़ समझ आ गया होगा इस secret weapon and Uranus Uranus के बारे में। तो अब नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलेगी, तो बाय बाय।
お前はもう死んでいる。